तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था होमैंग जो कि रिल्म ऑफ गॉड का सुप्रीम था, उसके दोस्तों ने धोखे से उसकी जान ले ली थी और उसके सोल कोर को पुनर्जन्म का श्राप देकर इटर्नल रिल्म में भेज दिया था। वहीं टैनो नाम के शख्स ने अपनी होने वाली पत्नी रेहाना को जियान नाम के शख्स के साथ रंगे हाथ पकड़ लिया था। अब इससे आगे की कहानी हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं, जिसकी शुरुआत वहीं से होती है जहां हमने पहले एपिसोड को ख़त्म करा था, रेहाना के कमरे के साथ। अब चूंकि टैन यून ने रेहाना और जियान को रंगे हाथ पकड़ लिया था, जियान अब टैन यून की बेइज्जती करते हुए बोलता है, चलो अच्छा है तुम्हें मालूम पड़ गया हमारे बारे में। तुम्हें क्या लगा रेहाना तुमसे प्यार करती है? नहीं बेवकूफ़, ये तो हमारी फैमिली यानी कि लियू और सितु फैमिली की साजिश थी, टैन फैमिली को हमेशा के लिए ख़त्म कर देना। कल सुबह शादी के समारोह में खुशियाँ नहीं बल्कि मातम छाने वाला है। कल हमारा नौकर वाइन में जहर मिलाकर टैन फैमिली के सारे खानदान को एक ही झटके में मार देने वाला है। अब यहाँ अपने परिवार के बारे में ऐसा सुन टैन और रिहाना और जियान को भला बुरा बोलने लगता है और फिर जियान की तरफ हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। तब जियान भी आगे आता है और फिर टैनियन की इतनी धुलाई करता है कि ये अधमरा सा हो जाता है। अब ये सब देखकर रिहाना जियान को रोकते हुए टैनियन की सांसें चेक करती है, जो कि धीमी पड़ गई थी, यानी कि टैनियन मरने ही वाला था। तब रिहाना घबराई से जियान को यहाँ से चलने बोलती है, जहाँ जियान रिहाना को शांत कर यहाँ से चला जाता है, ये बोलते हुए कि इन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, कल अगर टैनियन नहीं रहेगा तो अच्छा है ना, इन्हें आसानी होगी टैन फैमिली को ख़त्म करने में। जिनके जाते ही हम होंगमैंग के सोल कोर को देखते हैं, जो कि टैनियन को ठीक कर अपने साथ बाहर लाता है, जिसे देख टैनियन डर जाता है और फिर पूछता है, आखिर तुम चीज़ क्या हो? तब पहले तो होममैन का सोल कोर बोल कर टैनियन को बताने की कोशिश करता है कि ये एक सुप्रीम है जिसकी हत्या कर दी गई है और ये पुनर्जन्म के लिए यहाँ आया है एक शरीर की तलाश में। जिसे सुन यहाँ पर टैनियन को कुछ भी समझ में नहीं आता है कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। तब होममैन का सोल कोर अब सीधे टैनियन के शरीर के भीतर समा जाता है, जिससे कि टैनियन को होममैन की ज़िंदगी वाली सारी बातें याद आ जाती है और साथ में होममैन की कुछ पावर्स भी, जिससे इतनी पिटाई के बावजूद भी टैनियन वापस एकदम फिट हो गया था। और फिर होममैन की प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले उस जगह के लिए निकल पड़ता है जहाँ पर टैनियन और रिहाना की शादी की रस्में होने वाली थी, ताकि ये लिव और सीतू फैमिली से अपने टैन फैमिली की रक्षा कर सके। तभी रास्ते में इसे यूकिन दिखती है। तो फ्रेंड्स, यूकिन चूँकि पिछले जन्म में होममैन की पत्नी थी, यूकिन को देख टैनियन का दिल धड़कने लगता है और यूकिन भी इस जन्म में टैनियन को ही चाहती थी। पर चूंकि टैनियन ने रिहाना से शादी का फैसला कर लिया था, यूकिन अपने दिल पर पत्थर रखकर टैन की शादी की तैयारियों में जुटी होती है, जिसे कि यू देख टैनियन यूकिन को बाजार से अपनी पसंद की वेडिंग ड्रेस दुल्हन के लिए लाने भेज देता है और मन में सोचता है, इस जन्म में ये तो किसी भी हालत में यूकिन को अब खुद से दूर नहीं होने देगा। पर यहाँ यूकिन को वेडिंग ड्रेस वाली बात सुनकर काफ़ी बुरा लगता है, क्योंकि इसे ऐसा लग रहा था टैनियन ने इसे रिहाना के लिए कपड़े लाने बोला है। वहीं अगली सुबह होते ही सभी टैनियन और रिहाना की शादी के लिए इकट्ठा होते हैं।
जहाँ पर कि रेहाना भी तैयार होकर घूंघट में ऐसी खड़ी होती है जैसे कि पिछली रात तो कुछ हुआ ही नहीं है। पर काफ़ी देर होने के बाद भी टैनियन जब यहाँ नहीं पहुँचता है तब सारे गेस्ट सोचने लगते हैं आखिर टैनियन कहाँ रह गया। तभी यहाँ पर अचानक से टैनियन पहुँचता है और सीधे चिल्लाते हुए बोलता है कि ये रेहाना से शादी नहीं करने वाला है। अब ये बात सुन सभी गेस्ट आपस में कानाफूसी करने लगते हैं, आखिर ऐसी क्या बात हो गई भला जो टैनियन ने अपने से बड़े घराने की लड़की से शादी करने से इनकार कर दिया, वो भी बड़े समाज में। लियो की बेटी में कोई खोट थी क्या? अब ये सब सुन लियो गुस्से में टैन के माता पिता पर चीखने चिल्लाने लगता है कि आखिर ये क्या मजाक है, आपका बेटा यूं भरे समाज में हमारी इज्जत क्यों उछाल रहा है, संभालिए उसे इससे पहले कि मेरे हाथों से कुछ गलत हो जाए। तब यहाँ पर रेहाना भी रोने का झूठा नाटक करने लगती है। अब ये देख टैनियन के पिता गुस्से में टैनियन की तरफ बढ़ता है उसे पीटने के लिए। तभी टैनियन की माँ अपने पति को रोकते हुए बोलती है, टैनियन हमारा इकलौता बेटा है, कुछ भी करने से पहले ना जरा एक बार टैनियन की पूरी बातें तो सुन लीजिए, आखिर ऐसी क्या बात हो गई जो इसने इतना बड़ा फैसला लिया होगा। तभी दूसरी तरफ से लियो बिना वक्त गंवाए ही अपने सैनिकों को बुला लेता है, जहां पर लियो का साथ देने जियान का पिता सीतू भी टैन फैमिली के सामने आ खड़ा होता है, क्योंकि वैसे भी इनकी तो पहले से ही टैन फैमिली को ख़त्म करने की प्लानिंग थी। अब तो इन्हें बस खुला बहाना मिल गया था टैन फैमिली पर वार करने के लिए। वही इन सिचुएशंस को देखते हुए टैन यून उसी नौकर के पास जाता है जो कि जहरीली वाइन को लिए खड़ा होता है और फिर वाइन छीनकर उसी नौकर को पिला देता है, जिससे कि एक ही झटके में नौकर मारा जाता है। जिसे दिखाते हुए टैन सभी को बताता है कि दरअसल लियो और सीतू फैमिली मिलकर टैन फैमिली को ख़त्म करना चाहते थे, इसलिए टैन यून ने रिहाना से शादी तोड़ी है। ये दोनों फैमिली टैन फैमिली के क्षेत्र को हथियाना चाहते हैं। अब ये सुन टैन के पिता को भी अब लियो और सीतू फैमिली पर गुस्सा आने लगता है। तब लियो भी अब यहाँ मौके का फायदा उठाते हुए बोलता है, एक तो तुमने शादी तोड़कर हमारी इज्जत उछाली, ऊपर से हम ही पर इल्जाम लगा रहे हो, अब देखता हूँ तुम्हें हमसे कौन बचाता है। जिसके बाद लियो और सीतू फैमिली टैन फैमिली पर वार करने के लिए आतुर हो जाती है। अब ये सब देख आसपास बैठे गेस्ट आपस में बातें करने लगते हैं। टैनियन को लियो और सीतू फैमिली को गुस्सा नहीं दिलाना चाहिए था, वैसे भी ये दोनों फैमिली स्पिरिट लेवल एट में पहुंच गई है, जिसका सामना टैन फैमिली के लिए करना असंभव होगा। अब तो इन्हें सिर्फ मास्टर ऑफ मेडिसिन मिस्टर बे ही इन्हें बचा सकते हैं, जो कि स्पिरिट लेवल नाइन में है। अब इन बातों को सुन टैन के पिता फौरन ही मिस्टर बे से मदद की गुहार लगाने लगते हैं। जवाब में मिस्टर बे बोलता है, वैसे मैं इसमें क्या ही बोलूं, सबसे पहले तो टैन ने ही लियो और सिद्धू फैमिली की इंसल्ट की है ना, और वो लोग टैन फैमिली के खिलाफ साजिश रच भी रहे थे, इसका क्या सबूत है? बिना सबूत के मैं कुछ भी नहीं कर सकता। अब यहाँ पर मिस्टर बे की ऐसी स्टेटमेंट सुन टैन मिस्टर बे को बोलता है, ठीक है आप समझ नहीं पा रहे कि कौन सही है या कौन गलत, तो इन बातों को छोड़िए, मेरे पास आपके लिए ना एक डील है, मेरे पास उस दवाई की प्रिस्क्रिप्शन है जो आप कई वर्षों से बनाना चाहते हैं।
Prescription of fatal spirit pills, मैं आपको वो दूंगा, बदले में आपको एक महीने के लिए मेरी फैमिली की रक्षा करनी पड़ेगी। अब मिस्टर बे इस डील के लिए फ़ौरन ही राजी हो जाता है और खुलेआम लियो और सीतू फैमिली को चुनौती देता है, अगर एक महीने के अंदर किसी ने भी टैन फैमिली की तरफ आंख उठाकर भी देखा ना तो उसे पहले मेरा सामना करना पड़ेगा। जिसे सुन टैनुन फ़ौरन ही फेटल स्पिरिट पिल्स के प्रिस्क्रिप्शन मिस्टर बे को दे देता है, जिसे देख लियो मिस्टर बे को बोलता है, यह असंभव है, टैनियो के पास ये प्रिस्क्रिप्शन हो ही नहीं सकती, आप एक बार दोबारा चेक तो कर लो, ये सही तो है ना, कहीं टैनियो ने आपको बेवकूफ़ तो नहीं बनाया है ना? जवाब में मिस्टर बे बोलता है, मैं क्या तुम्हें मूर्ख दिखता हूँ? अब से बस तुम दोनों फैमिली टैन फैमिली के पास एक महीने के अंदर मुझे दिखे ना तो उसका अंजाम बहुत ही बुरा होगा। जहाँ पर अब एपिसोड के आखिर में सीतू जाते जाते बोलता है, ठीक है मिस्टर बे, इस बार तो आपने इसे बचा लिया, देखता हूँ एक महीने के बाद टैन फैमिली को कौन हमसे बचाता है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये एपिसोड ज़रा सा भी पसंद आया हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप इसके सेकंड पार्ट को देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट एपिसोड लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.